काली मिर्च और लौंग दोनों ही ऐसी चीज़ें हैं जो हर रसोई में आसानी से मिल जाती हैं और इनके सेवन से मिलते हैं कई फ़ायदे जो आज आपको हम यहाँ पर बताने वाले हैं। मौजूदा समय में सेहत के प्रति जागरूक न होने से ही कई गंभीर समस्याएँ होती हैं जो आगे जाकर कई बड़ी बीमारियों का कारण बनती हैं। इसका कारण है खान पान में असंतुलन, खराब जीवन शैली, वहीं शरीर की कमज़ोर इम्यूनिटी भी कई गंभीर समस्याओं को शिकार बनाती है, जैसे कि सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी समस्याएँ शरीर में कमज़ोर इम्यूनिटी के कारण ही होती है। और इसके लिए ज़रूरी है आप शरीर को बीमारियों से बचाने और पर्याप्त पोषण देने वाले खाद्य पदार्थों का सेवन करें। तो लाइफस्टाइल के कारण होने वाली इन गंभीर बीमारियों को दूर करने के लिए और शरीर की इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए आपको भोजन में काली मिर्च और लौंग का सेवन करना चाहिए। किस तरीके से करना चाहिए? हालाँकि काली मिर्च और लौंग का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा मसालों के रूप में होता है, लेकिन Ayurveda के अंदर ये बहुत ही कारगर औषधि हैं जिसका इस्तेमाल कई गंभीर बीमारियों में किया जाता है। अगर आप सही तरीके से काली मिर्च और लौंग का इस्तेमाल करते हैं तो इसके फ़ायदे ज़रूर मिलते हैं। तो काली मिर्च और लौंग का एक साथ सेवन करने के फ़ायदे आपको हम यहाँ पर बताते हैं। आप जो भी खाते हैं उस खान पान का सेहत पर सीधा असर पड़ता है और सीधा संबंध होता है आपके वजन और हेल्थ से। और खान पान में गड़बड़ी की वजह से ही मोटापे की समस्या आजकल बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और असंतुलित खान पान की वजह से शरीर में विषाक्त पदार्थों की मौजूदगी बढ़ती है, जो आगे चलकर शरीर के कई अंगों को ख़राब कर देती है। तो काली मिर्च का इस्तेमाल मसालों के रूप में तो करते हैं, लेकिन आप इसे कई तरीक़ों से अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि काली मिर्च के में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण समेत कई फ़ायदे होते हैं। वहीं लौंग भी विटामिन के, फाइबर, मैग्नीन और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होती है, जो कैंसर जैसी गंभीर समस्या में भी फ़ायदेमंद होती है। स्किन की एलर्जी के लिए आप काली मिर्च और लौंग के कुछ दाने लेकर इसे सीधे चबा सकते हैं। इसके अलावा लौंग और काली मिर्च के तेल को स्किन से जुड़ी समस्या में भी ले सकते हैं। इसके अलावा शरीर में मौजूद विषाक्त पदार्थों को निकालने के लिए भी काली मिर्च और लौंग बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके लिए आप काली मिर्च और लौंग से बना डिटॉक्स वाटर बना सकते हैं। कुछ दिनों तक सुबह के समय काली मिर्च और लौंग का डिटॉक्स वाटर पीने से शरीर में मौजूद विषाक्त पदार्थ निकल जाते हैं, जिससे कि शरीर से होने वाली बहुत सारी समस्याएँ दूर हो जाती हैं। और अगर आप इसकी विधि नहीं जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। वजन कम करने के लिए भी काली मिर्च और लौंग का इस्तेमाल बहुत ही फ़ायदेमंद है। लौंग में यूजेनॉल पाया जाता है, जो पाचन तंत्र को बेहतर बनाता है।
यह मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करता है और काली मिर्च में मौजूद गुण शरीर में पोषक तत्वों का अवशोषण करते हैं, आंतों को हेल्दी रखते हैं। तो रोज़ाना लौंग और काली मिर्च से बने डिटॉक्स वाटर का सेवन करना चाहिए, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा काली मिर्च और लौंग का सेवन शरीर से इन्फेक्शन को दूर करने में बहुत ही उपयोगी है। इन्फेक्शन से बचने के लिए रोज़ाना काली मिर्च और लौंग से बने काढ़े का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा काली मिर्च और लौंग का सेवन करने से शरीर की इम्यूनिटी बूस्ट होती है, बीमारियों से बचने में फ़ायदा मिलता है। और रोज़ाना सुबह में काली मिर्च और लौंग का पाउडर लेकर इसे पानी में अच्छी तरह से उबाल कर पिएं। ऐसा करने से इम्यूनिटी बूस्ट होगी। और तो इस तरीके से आप लौंग और काली मिर्च के फ़ायदे ले सकते हैं। अन्य जानकारियों के लिए आप कमेंट्स में लिख सकते हैं।